नॉन स्टिक बर्तन में तो हर कोई डोसा की रेसिपी बना लेता है, लेकिन क्या आप साधारण से तवे में बिल्कुल ही पतले पतले गेहूँ के आटे से आप डोसा या फिर चीला की रेसिपी तैयार कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं तो टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और कम तेल में ये रेसिपी। तो सबसे पहले आपको नाप एक सेट कर लेना है, जैसे मैंने इस कटोरी को किया है और एक कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है, स्वाद अनुसार नमक डालना है। उसके बाद ये देखिए एक कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है ना, तो वही कटोरी से आपको इस्तेमाल करना है पानी। तो ये लीजिए एक कटोरी मैंने पानी डाल दिया है। उसके बाद फिर से आपको आधा कटोरी पानी डाल देना है और आधा कटोरी और लगेंगे, लेकिन अच्छी तरह से सबसे पहले आपको देख लेना है। तो डेढ़ कटोरी टोटल मैंने पानी डाला है और आटे को अच्छी तरह से आपको सेट कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, लोहे के तवे में आपको ये मैं रेसिपी बना के दिखाऊंगी। जो जो गलती होती है ना, अगर आप कभी भी डोसा या फिर चीला बनाते हैं और वो गलती होती है ना, तो बिल्कुल ही गलती को बंद कर देंगे आज के बाद। अगर ये रेसिपी देखेंगे तो कोई भी, अगर आप चीला बना रहे हैं या फिर डोसा बना रहे हैं, कोई भी रेसिपी बना रहे हैं, मैं परफेक्ट जानकारी के साथ बताती हूँ और आपको कोशिश करती हूँ कि वो गलती आप ना करें और परफेक्ट एक ही बार में आप कुक करके बना के तैयार कर सकें। तो इसी तरह की अगर आपको बहुत सारी जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और मेरे चैनल में आप जुड़ने के लिए आप इसे सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिएगा। मैं बहुत सारे तरह की रेसिपी हमेशा डालती हूँ और सिंपल रेसिपी भी अच्छी तरह से मैं बताती हूँ। तो डेढ़ कप मैंने टोटल अच्छी तरह से पानी ले लिया है, फिर से मैंने आधा कटोरी और मिक्स किया है और टोटल दो कटोरी मैंने पानी डाल दिया है। फिर अगर आपके पास सफ़ेद तिल है तो ज़रूर डालिएगा, कैल्शियम के हिसाब से भी अच्छी होती है और इससे जो इसका टेस्ट है चीले का बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए मैंने उसे भी डाल दिया है। अब चलिए वो पारी आती है कि साधारण से लोहे के तवे में मैंने इसे कैसे बनाया है इतना पतला और बारीक। तो सबसे पहले मैंने थोड़ा सा प्याज और टमाटर कट को भी अच्छी तरह से रख लिया है और ये देखिए साधारण से लोहे के तवे हैं, अच्छी तरह से आपको गर्म करना है। अगर पहले से आप पराठे वगैरह बना लिए हैं ना तो वो तवा बिल्कुल ही परफेक्ट हो जाएगा और नॉन स्टिक की तरह आपका ये तवा काम करेगा। उसके बाद ये देखिए तेल हल्का सा लगाना है, ज़्यादा तेल नहीं लगाना है। मैंने कितना कम तेल लगाया है आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, धीरे धीरे आपको सेंटर से आपको धीरे धीरे इसे सेट कर लेना है और गैस की फ्लेम अभी बिल्कुल ही हाई कर देनी है, क्योंकि ये गेहूँ के आटे से मैंने बनाई है इसलिए हाई कर देनी है। और अच्छी तरह से आपको देखिए प्याज डालना है तो प्याज भी डाल सकते हैं, धनिया पत्ती वगैरह है तो डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें बहुत ही टेस्ट बढ़ाने के लिए चाट के मसाला। और उसके बाद आपको साइड साइड से थोड़ा सा तेल डाल देना है। और हाँ लो, जब भी आप गेहूँ के आटे के अगर चीला वगैरह बनाते हैं, डोसा वगैरह बनाते हैं तो इसे पकाना बहुत ही ज़रूरी है। पकाएंगे तभी इसका अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये देखिए एक साइड जैसे ही पक गए हैं और आप देख सकते हैं कितना मैंने पतला बनाया है। तो एक साइड जैसे ही अच्छी तरह से सिक जाए ना, आपको दूसरे साइड भी इसे क्रिस्पी करारा होने तक सेक लेना है, क्योंकि गेहूँ के आटे से बने हैं। चावल वाले बनाते हैं तो बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, लेकिन गेहूँ के आटे का अगर बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम लगता है। और इसी तरह की नाश्ते की रेसिपी मैं और भी अभी डालने वाली हूँ। ज्वार के बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी क्रंची डोसे की रेसिपी मैं डालने वाली हूँ और बेसन के भी डोसे की रेसिपी डालने वाली हूँ। तो आप लगातार मेरे वीडियो को आप देख सकते हैं और एक ही बार में मैं दो तीन रेसिपी आराम से डाल के दिखा दूँगी आपको और एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर नहीं बनता है तो आप मुझे कॉमेंट भी कर सकते हैं, मैं एक एक जानकारी मैं देने वाली हूँ। और हाँ, अगर आप पहली बार डोसा या चीला बना रहे हैं तो पहले आपको क्या करना है, पराठा या फिर तेल लगे हुए रोटी आपको ज़रूर बना लेने हैं, लोहे के तवे में अगर बना रहे हैं तो। और अगर नॉन स्टिक है तो आराम से आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए कितना पतला सा मैंने ये रेसिपी को तैयार किया है। और ये रेसिपी की चीले की खास बात यह है कि आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं या फिर आप आराम से इसे अचार के साथ भी गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की हमारी ये डोसा की रेसिपी आप हमें ज़रूर बताएँ। अगर आपके घर में नॉनस्टिक बर्तन नहीं है ना तो भी ये रेसिपी को बना सकते हैं। मैंने इसे साधारण से लोहे के तवे में बना के तैयार किया है, तो बहुत ही टेस्टी। आप इसे चीला कहिए या फिर आप इसे डोसा कहिए, बिल्कुल ही पतली और करारी करारी डोसा की रेसिपी आज मैं बताने वाली हूँ, जिसे मैंने बनाया है ज्वार के आटे से। जी हाँ दोस्तों, आपको एक बड़े साइज़ के बर्तन लेने हैं और उसमें आपको डालने हैं नाप। तो ये देखिए, एक कटोरी अगर आप ज्वार के आटे ले रहे हैं ना, तो इसी से पूरा नाप हम लोग तय करने वाले हैं। तो ये देखिए, वही कटोरी से मैंने यूज किया है पानी। तो एक कटोरी सबसे पहले मैंने पानी डाल दिया है, उसके बाद फिर से एक कटोरी पानी डालना है। और ये देखिए टोटल हो गए दो कटोरी पानी। तो दो कटोरी पानी आपको अच्छी तरह से डाल देना है, बिल्कुल ही परफेक्ट रहती है और बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। स्वाद अनुसार नमक डाला है, थोड़ा सा जीरा डाला है और अच्छी तरह से इसे आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल ही लोहे के तवे में मैं इसे बनाने वाली हूँ, बिल्कुल ही करारा सा नाश्ता, वो भी बहुत ही कम तेल में और बहुत ही कम मेहनत में। तो ये देखिए अच्छी तरह से आपको मिक्स करते रहना है लगातार चला चला के। नॉन स्टिक तवे में तो हर कोई डोसा या फिर आप चीला बना सकते हैं, लेकिन लोहे के तवे में बनाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो वही काम को आज मैं आसानी से बताने वाली हूँ, जिससे आप आराम से बना सकते हैं। तो सबसे पहली बात, आपको जब भी इस बैटर को लेना है ना तो अच्छी तरह से मिक्स करके लेना है, नहीं तो ज्वार के आटे क्या होते हैं थोड़े से बैठ जाते हैं, तो एक बात का ध्यान रखना है। और ये देखिए तवे हमारे अच्छी तरह से गर्म हो चुके हैं और ये देखिए पलटा आपने देख लिया है। अगर आप पहली बार डोसा की रेसिपी बना रहे हैं तो आपको क्या करना है, पहले इसमें पराठे वगैरह या फिर तेल वाली कुछ रेसिपी बना के रख लेनी है, उसके बाद इस लोहे के तवे को इस्तेमाल करना है। इससे क्या हो जाएंगे, ये लोहे के तवे बिल्कुल ही अच्छी तरह से सेट हो जाएंगे। तो मैंने डायरेक्ट बनाया है, इसमें दो से तीन बूंद मैंने तेल डाला था और उसके बाद मैंने डोसे को बैटर को डाल दिया। ये देखिए ज्वार के आटे का है, तो इसमें आपको क्या करना है, बीच से नहीं खुरचना है और आपको इंतजार करना है। जैसे जैसे ये अच्छी तरह से पकेगी ना, बिल्कुल ही पपड़ी जैसी आपकी डोसा की रेसिपी या फिर चीला की रेसिपी आराम से आपकी तैयार हो जाएगी। आप किस तरह से बैटर को अच्छी तरह से सेट करते हैं बस आपके ऊपर है, और जब भी आपको बैटर का इस्तेमाल करना है तब तक आप इसे चला के करिएगा। वैसे मूंग दाल के भी डोसा की रेसिपी मैंने डाल रखी है, बिल्कुल ही लोहे के तवे में ही मैं बनाई हूँ, अगर आप नहीं देखें तो जाके देख सकती है। और इसी तरह मैं और भी रेसिपी लेके आती रहूँगी डोसा की और बहुत सारे नाश्ते की रेसिपी बहुत ही कम तेल में। तो ये देखिए अच्छी तरह से परफेक्टली डोसा हमारा कुक हो चुका है।
अगर आप एक बार में अगर आप थोड़े से गलती भी हो जाते हैं ना तो दोबारा फिर से ट्राई कीजिए, आप में इतना कॉन्फिडेंट आ जाएगा कि डोसा बिल्कुल ही अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाएँगे। तो ये देखिए क्रिस्पी जालीदार हमारा डोसा तैयार हो चुका है। तो दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से सेक सकते हैं। और हाँ, इसमें आप चाहे तो बैटर भी डाल सकते हैं। आलू का बैटर अगर आपको स्टफिंग बनाना सीखना है तो आप मुझे कॉमेंट कीजिए, मैं ज़रूर बताऊँगी। तो और ये लीजिए बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा सा डोसा हमारा तैयार हो चुका है। मैंने इसे दही के साथ सर्व किया है, आप चाहे तो अचार के साथ भी कर। जब भी आपको हल्की फुल्की भूख सताती है ना तो लगता है कि क्या स्पेशल सा कुछ बनाए, वो भी कम समय में, तो आज मैं आपको शाम के समय अगर भूख सता रही है या फिर सुबह के समय कुछ हल्का और हेल्दी खाना है ना, तो ये नाश्ता आप बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने बेसन का इस्तेमाल किया है और इसे बहुत ही टेस्टी सा फ्लेवर आता है और आप इसे बिल्कुल ही नॉन स्टिक की ज़रूरत भी नहीं है। आप सिंपल वाले तवे में भी इतने पतले पतले और क्रिस्पी डोसा के जैसे आप तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बड़े वाले बर्तन लेने पड़ेंगे, उसमें आपको बेसन डालना पड़ेगा। आपको जितना लेना है बेसन आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। तो इससे मेरे दो से तीन डोसे बन चुके थे। उसके बाद आपको स्वाद अनुसार नमक डालना है और नमक डालने के बाद थोड़ा सा कलर उठाने के लिए मैंने डाल दिया है हल्दी और थोड़े से हो सके तो गर्म पानी आपको यूज करना है। हल्के से गर्म पानी लेंगे ना तो बेसन घोलने में दिक्कत नहीं होगी और जो गांठ गांठ बनते हैं ना वो गांठ भी नहीं बनेगी और बेसन आप आराम से अच्छी तरह से घोल सकते हैं। तो ये लीजिए अच्छी तरह से हल्का हल्का पानी डालना है, ज़्यादा इसको पतला भी नहीं करना है ना ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो आप देख सकते हैं बैटर मैंने कैसे बनाया है। तो लगातार आपको चला चला के इसे अच्छी तरह से घोल को बिल्कुल ही परफेक्टली घोलना पड़ेगा। ये देखिए जितने आपके बेसन है ना, एक कटोरी अगर बेसन ली है तो थोड़ा सा कम आपको एक कटोरी से पानी लेना है और अच्छी तरह से घोल के इसका बैटर तैयार कर लेना है। बहुत ही शॉर्टकट रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह की नाश्ते की मैंने और बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखिए तो जाके देख सकते हैं। तो ये लीजिए सिंपल से तवे को लिया है मैंने और अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। उसके बाद फिर डालना है हल्का सा तेल। ये देखिए हल्का सा तेल डालना है और तेल डालने के बाद थोड़े से पानी के छींटे डालने पड़ेंगे। अगर पानी के छींटे अच्छी तरह से बबल्स के रूप में तैरने लगे हैं तो ये तवा बिल्कुल ही परफेक्ट है डोसा बनाने के लिए। और अगर थोड़े से अच्छी तरह से नहीं अच्छे तरह से तैर रहे तो थोड़ा सा गर्म होने दीजिए। उसके बाद आपको एक बेटर को लेना है करछी में और आराम से ये देखिए जैसे मैं घुमा रही हूँ ना, बिल्कुल ही स्मूथली आप घुमा के बना सकते हैं। अगर कोई भी रेसिपी बनाते हैं चीला डोसा की तो थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन बेसन ही एक ऐसी चीज़ है जिसमें कभी भी कोई दिक्कत नहीं आती है और कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस तवे को अच्छी तरह से गर्म करना है, एक बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ये देखिए हल्के हल्के आपको तेल लेना है साइड साइड में और अच्छी तरह से इसे पकने के लिए छोड़ देना है। जैसे जैसे पकेंगे ना इसका कलर थोड़ा सा चेंज होता रहेगा। और ये देखिए जैसे जैसे चेंज हो जाएँगे आपको आराम से छोड़ देना है कुछ देर के लिए। जैसे पकेंगे उसके बाद ही आपको पलटा लगाना है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैं अब दिखाने वाली हूँ कितना पतला और कितना क्रिस्पी हमारा डोसा बनके तैयार हो चुका है। बेसन का आप इसे डोसा कह लीजिए, चीला कह लीजिए, आपकी मर्जी है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ। तो ये देखिए मैंने थोड़े से प्याज कट करके आराम से आपको डाल देने हैं, घर में आराम से मिल जाएंगे, धनिया पत्ती है तो डाल सकते हैं। मेरे पास टमाटर थी, मैंने टमाटर डाल दिया है, प्याज डाल दिया है और उसके बाद थोड़ा सा फ्लेवर इसमें डालने वाली हूँ मैं। तो उसके बाद आपको क्या करना है, लाल मिर्च का पाउडर डाल देना है। ये देखिए लाल मिर्च का पाउडर डाला है। चाट मसाला मेरे पास थे, मैंने चाट मसाला का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास है तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। मेरे पास पनीर थे, मैंने पनीर को हल्का सा कद्दूकस करके लिया है। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो इसके बिना भी बना सकते हैं, कोई भी ज़रूरी नहीं है कि पनीर रहेंगे तभी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैं अब इसे पलट के दिखाने वाली हूँ। ये देखिए कितनी पतली और कितनी क्रिस्पी हमारे डोसे की रेसिपी तैयार हो चुकी है। अगर आप नॉन स्टिक में बनाते और इतना पतला बनता तो कहते कि हाँ ये इसे नॉन स्टिक में बनाया है, लेकिन इसे सिंपल से तवे में भी आप बना सकते हैं मेरे ट्रिक के साथ। और मैंने डोसे बहुत ही सिंपल तरीके से लोहे के तवे में बहुत सारे ट्रिक बताई है। अगर मेरे चैनल में डोसे वाली रेसिपी नहीं देखी है ना तो बहुत सारे मैंने आटे के डोसे, ज्वार के डोसे और मूंग दाल के डोसे मैंने बना रखे हैं। अगर नहीं देखी है तो जाके बनाइए और बहुत ही स्पेशल ट्रिक के साथ। तो ये देखिए फिर से वही काम करना है आपको, आराम से प्याज वगैरह लेना है और फिर से अच्छी तरह से इसे सेट कर लेना है। बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल यूनिक सा नाश्ता आपका कुछ ही मिनट में बन के तैयार हो जाएगा।